शराब घोटाले में फसे अर्विंद केजरिवाल को एडी MPML कोट में पेशी के लिए लाई थी पेशी के लिए जाते वक्त सुनिया अर्विंद केजरिवाल ने क्या कहा इधर कोट में सुनवाई चल रही थी उधर दिल्ली के सड़कों पर आम आद्वी पार्टी के कारकरताओं का हुजू मुमला था उनकी पुलिस से रस्ता कसी चल रही थी आम आद्वी पार्टी के नेता सरकार पर भिन भिन तरह के आरोप लगा रहे थे और बीजेपी आम आद्वी पार्टी पर हमला बोल रही थी पूरी खुंडा करती है अर्विंद केजरिवाल जी के घरवालों को हाउस अरेस्ट किया हुआ है अर्विंद केजरिवाल जी की माता जी एक दिन पहले अस्पताल से आई है बेटे को अरेस्ट कर लिया घरवालों को किसी से मिलने नीं दिया जा रहा खुराब जीतने के लिए ये तानशाई की जा रही है अरुद केज़िवाल इस पूरे के पूरे एक साइज पॉलिसी में शराब भोटाले में एक कॉंस्पीरेटर है वो सरगना है, वो शडियंत्रकारी है, जो साउथ ग्रूप, जो कई कंपनियों का अमल्गमेशन है, ये जो साउथ ग्रूप के कविता की थी, किस प्रकार से बैक डोर लगभग 100 करोड रुपए उन्होंने अरविंद केजरिवाल और अरविंद केजरिवाल के मित्रों को दिय आम आधी पार्टी के नेता कह रहे थे कि सरकार ने ताना शाही के सारी सीमाएं लांग ली हैं और बीजेपी कह रही थी कि केजरिवाल का असली चहरा सामने आ गया है जिस तरह से चुने हुए मुख्यमंतरी को कोट में मैटर विचारा धिन होने के बावजूद आनन फानन में रात के अंधेरे में कल गिरफतार किया गया यह इस बात को दिखा रहा है कि देश के प्रधानमंतरी किसी भी कीमत पर लोकतंतर की हत्या करना चाहते हैं और सभी विपक्ष के लोगों को जेल में डाल करके वो किसी भी तरह से चुनाव जीत करके इस देश में तानासाई को स्थापित करना चाहते हैं दस सम्मन मिलने के बाद भी हाई कोट चले गए हाई कोट नहीं बड़ी नहीं किया इस साफ जाहिर होता है कि इनके अब चेहरे बेनकाब होने लगे हैं जो चेहरा ये अनना हजारे का नकाब पहन के अभी तक कोशिश कर रहे हैं उस चेहरे को बचाने का अनना हजारे के अंदोलन का चेहरा केजरीवाल तार-तार कर दिया है आम आद्धी पार्टी कह रही थी कि केजरिवाल को साजिश के तहत गिरफतार किया गया है और बीजेपी चुट के ले रही है अरविंद केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया एक लंबे समय से या शंका जताई जा रही थी कि एक साजिश के तहट अर्विन केजरिवाल जी को गिरफतार किया जाए एसा लगता है कि मनीश से सोडी और संजे सिंग जी को बहुत याद आ रही थी अर्विन केजरिवाल की और होली मिलन जो होगा वो अब ध्रश्टाचारियों का जेल की सलाकों के पीछे होगा आम आदिपाटी कह रही है कि ये लोकतंत्र पर सीधा हमला है और बीजेपी कह रही है कि केजरिवाल को दिल्ली वालों की हाई लगी है अज मॉडल कोड अफ कंड़क्ट लगने के बाद चुनाव की घोशना के बाद एक राष्ट्रे पाटी के राष्ट्रे अध्यक्ष को गिरफतार कर लिया जाता है ये सीधा सीधा लोकतंत्र पर हमला है एक लेवल प्लेइंग फील्ड पर हमला है मनोज तिवारी तो यहां तक कह रहे हैं कि केजरिवाल ने स्वराज से शुरू की गई अपनी राजनीत को शराब तक ले आए अर्विंद केजरिवाल को अपने करमों की सजा मिली है और दिल्ली के जनता की हाय लगी है क्योंकि उन्होंने लूटा है आप इनका सफर एक लाइन में लिखवाईए अर्विंद केजरिवाल इनका सफर स्वराज से शराब तक अर्विंद केजरिवाल पर एड़ी का शिकंजा बुरी तरह कसा हुआ है अब देखना ये है कि दिल्ली का क्या हुगा केजरिवाल किसी को नया सियम चुनते हैं या कोई नया विकल बुनते हैं दिल्ली से मौसमे सिंग, पंकत जैन, अमित भार्दवाज, जितेंद बहादूर सिंग, हिवानशु मिश्रा, संजय शर्मा और कुमार कुनाल के साथ आज तक भी रहो